आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, Madras High Court ने आपको बहुत बड़ा रिलैक्सेशन दिया है। Madras High Court ने 16/4 के ऊपर पहली बार फेवर में डिसीजन दिया है असेसी के। हाँ जी, बहुत लोगों की क्वेरी थी कि सर 16/4 पर रिलीफ कब मिलेगा, 16/4 पर रिलीफ कब मिलेगा। तो पहली बार Madras High Court ने आपके फेवर में डिसीजन दिया है, ठीक है ना। बाकी जितने भी हाई कोर्ट थे सबने अगेंस्ट में डिसीजन दिया था, लेकिन ये Madras High Court का जो डिसीजन है ये पहली बार फेवर में आया है। इससे जितने लोगों का 16/4 का केस है उन्हें एक राहत की सांस मिल सकती है। सर क्या कहता है Madras High Court का जजमेंट? Madras High Court का जजमेंट सिंपली क्या कहता है, जरा इस बात को समझना कि केस क्या हुआ था और Madras High Court ने क्या कहा। ये वाला जो केस है एचपी गैस ग्रामीण वितरक के केस के अंदर हुआ। इस केस में हुआ क्या, जो असेसी था, असेसी के पास, ठीक है ना, पैसे नहीं थे टैक्स लाइबिलिटी पे करने के। असेसी के पास पैसे नहीं थे टैक्स लाइबिलिटी पे करने के लिए। तो असेसी क्या करा, असेसी डिपार्टमेंट गया और डिपार्टमेंट में कहा कि भाई साहब मेरे पास पैसे नहीं है, ठीक है, G S T R three B में टैक्स लाइबिलिटी पे करने के लिए, तो आप एक काम करो, मेरी थ्री बी को मैनुअली एक्सेप्ट कर लो, मेरी थ्री बी को मैनुअली एक्सेप्ट कर लो, मतलब कि मेरे आईटीसी का क्लेम मुझे दे दो, मेरे आईटीसी का क्लेम मुझे दे दो और मेरी थ्री बी को मैनुअली एक्सेप्ट कर लो, क्योंकि आपका पोर्टल, आपका पोर्टल जब तक मैं पेमेंट नहीं करूंगा, आपका पोर्टल जब तक मैं पेमेंट नहीं करूंगा तब तक मेरी थ्री बी को एक्सेप्ट नहीं करेगा, ठीक है। असेसी ने ये चीज़ बोली, लेकिन डिपार्टमेंट ने उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करा। डिपार्टमेंट ने नोटिस इशू कर दिया, डिपार्टमेंट ने फिर उसके बाद ऑर्डर इशू कर दिया कि भाई ये आईटीसी जो आपने क्लेम किया है ये 16/4 की लिमिट के बाद है, क्योंकि असेसी ने जो पोर्टल पे थ्री बी फाइल करी थी वो टाइम लिमिट के बाद करी थी, लेकिन मैनुअल जब वो फाइलिंग करने गया तो वो पहले ही चला गया और उसने कहा कि भाई साहब मेरी थ्री बी आप एक्सेप्ट कर लो। तो डिपार्टमेंट ने कहा भाई साहब मैनुअली तो हम एक्सेप्ट कर नहीं सकते। तो यहाँ पर असेसी ने यही चीज़ हाई कोर्ट के सामने रखी। तो हाई कोर्ट ने देखो क्या बात बोली है, हाई कोर्ट ने क्या बात बोली है कि भाई देखो पहली इस चीज़ को समझो कि जब गवर्नमेंट GSTR 2 लेकर आई थी, जब गवर्नमेंट GSTR 2 लेकर आई थी तो गवर्नमेंट को GSTR 2 को लाना था। अब गवर्नमेंट ने अचानक से GSTR 2 को मना कर दिया और अब असेसी क्या करता, अब असेसी क्या करता, वो तो थ्री बी फाइल करना चाहता था, वो तो थ्री बी फाइल करना चाहता था, लेकिन तुमने थ्री बी ली नहीं, आप उसकी थ्री बी ले लेते, चाहे वो इनवैलिड रिटर्न ही क्यों ना थी, वो आप थ्री बी ले लेते चाहे वो इनवैलिड रिटर्न ही क्यों नहीं थी, आप उसका आईटीसी तो क्लेम कर लेते। तो हाई कोर्ट ने अपनी जजमेंट में ये वाली बात को बोला है, ठीक है ना। और गवर्नमेंट ने, ठीक है ना, इस चीज को भी बोला कि भाई इस बात को आप समझो कि भाई साहब ये डिसीजन इन्होंने दिया कि जब GSTR two is not available था तो असेसी का जो आईटीसी है जो वो थ्री बी में क्लेम करना चाहता था, लेकिन थ्री बी क्यों नहीं भर पाया, क्योंकि उस पर टैक्स पेमेंट करने के लिए पैसे नहीं थे। और आपको पता है थ्री बी जब भी आप फाइल करते हो तो पहले आपको टैक्स की पेमेंट करनी होती है, पहले आपको टैक्स की पेमेंट करनी होती है, तब आप पेमेंट करके ही थ्री बी फाइल कर सकते हो। तो यहाँ पर इन्होंने एक पुरानी judgement Punjab and Haryana high court की, उसे इन्होंने लिया संज्ञान में, और एक एडफर्ट टेक्नोलॉजी को लिया, जो कि ये बात को कहते हैं कि इस वजह से कि असेसी ने अपनी रिटर्न लेट फाइल करी है तो आप इसका आईटीसी मत दो। इन दोनों जजमेंट्स में ये चीज़ बोली गई है कि भाई आईटीसी मिलना चाहिए, ठीक है ना। और अगर कोई रिटर्न इलेक्ट्रॉनिकली नहीं जा रही तो वो मैनुअली जानी चाहिए, अगर पोर्टल उस काम को नहीं कर रहा। तो यहाँ पर इन्होंने बोला कि भाई इस बात को समझो, अगर पोर्टल नहीं ले रहा था थ्री बी, अगर पोर्टल थ्री बी नहीं ले रहा था विदाउट पेमेंट ऑफ टैक्स, ठीक है ना, तो मैनुअली आपको लेनी थी। तो अगर आपने मैनुअली नहीं ली तो आपको असेसी को यहाँ पर देना पड़ेगा राइट कि चलो भाई आप आईटीसी ले लो, क्योंकि इससे ना तो गवर्नमेंट का कोई लॉस है और सप्लायर ने प्रॉपर टैक्स जमा करा है, ठीक है ना जी, सप्लायर ने प्रॉपर टैक्स जमा करा है, ठीक है ना जी। तो यहाँ पर इन्होंने बोला the court stated that if the option of filing the incomplete three B are provided on GSTN portal, the petitioner would have filed the ITC claim online within the prescribed time. कि अगर तुम पोर्टल पर ही उसे दे देते कि फाइल करने के लिए कि जाओ भाई फाइल कर लो, तो इसमें दिक्कत ही नहीं आती। तो यहाँ पर ये जो फेवर में डिसीजन दिया है, तो सोलह चार के केस में, सोलह चार के केस में ये एक राहत भरी सांस है। तो अगर आपको इस जजमेंट की कॉपी चाहिए, इसे डिटेल में पढ़ना है, तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं, ठीक है ना, तो टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने हाई कोर्ट ने बिल्कुल फेवर में दिया है कि भाई अगर आपने थ्री बी लेट फाइल करी है सोलह चार की वजह से आपका थ्री बी में जो आईटीसी क्लेम करा है वो रिवर्स नहीं होना चाहिए। तो ये बहुत बड़ा डिसीजन है। लेकिन मुद्दे की बात यह है जी, जो हाई कोर्ट ने जो बातें लिखी हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि एक व्यक्ति थ्री बी फाइल करना चाह रहा है और उस पर क्राइसिस है, फाइनेंशियल क्राइसिस है, उसका आईटीसी है दस लाख का, और उसकी टैक्स लाइबिलिटी है लेट सपोज करो 15 लाख की, तो यहाँ पर उससे 10 लाख का आईटीसी क्लेम करके थ्री बी फाइल करने दो। 5 लाख का जो टैक्स है वो अभी नहीं फाइल करेगा तो बाद में कर देगा। समझ में आ रही है मेरी बात? तो इन्होंने इस चीज की बात को बोला है। तो हमने भी जितने 16/4 के रिप्लाई दिए थे सब में यही सारी चीजों को मेंशन करा था। तो अगर आप भी, अगर आप भी इस तरह के नोटिस का रिप्लाई देना चाहते हैं या अपील फाइल करना चाहते हैं तो हमारा अर्जुन कोर्स आ रहा है, हमारा अर्जुन कोर्स आ रहा है। फटाफट से ऐप डाउनलोड कर लो और इस अर्जुन कोर्स में अपने आप को एनरोल करा लो, ठीक है ना। अर्जुन कोर्स में अपने आप को एनरोल करा लो जिससे कि आप ये सारी चीज़ें सीख सकें। वीडियो कैसी लगी मुझे फटाफट से कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। और हाँ, हमारे हर संडे वेबिनार्स होते रहते हैं, हर संडे हमारे डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक पर वेबिनार्स होते रहते हैं, तो हम डिफरेंट डिफरेंट स्पीकर्स को बुलाते हैं। तो हर संडे 12 से 2 में आप इन सेशन को ज्वाइन कर सकते हो हमारी टीम से कॉन्टैक्ट करके। चलिए हम इस वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Thank you for watching.